Hello everyone, this is Neha Thapa, welcome back to your channel Soul Growth. कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग सब सेफ होंगे, अपनी mentalhealth पर काम कर रहे होंगे, अपनी इमोशनल हेल्थ पर काम कर रहे होंगे, स्पिरिचुअलिटी से जुड़े होंगे और सोल ग्रोथ चैनल का आप हिस्सा होंगे। यस, आज का जो ये टॉपिक है, ये टॉपिक है narcissist female. एक narcissist female बहुत ही मिस्ट्री बॉक्स की तरह होती है, क्योंकि इनका जो नेचर होता है वो आप पता ही नहीं लगा सकते कि ये आ, किस तरह के पर्सन है, किस तरह के इनके गोल्स हैं, इनकी माइंड में किस तरह का मैप है और क्या इनकी प्लानिंग है, क्या इनकी डिसीजन है, क्या इनके ट्रेट्स हैं, जिससे कि आप पता ही नहीं लगा सकते, क्योंकि ये एक ऐसा पर्सन है जो कि आपकी लाइफ पर एक ऐसा इम्पैक्ट डालता है जिससे कि आप समझ ही नहीं पाते हैं, आप इनके गोल्स को समझ ही नहीं पाते हैं। तो यही आज का टॉपिक है जो कि है narcissist female. Narcissist female हमारे आसपास हो सकती हैं, इनका कोई जेंडर नहीं होता। Narcissist का अपने आप में कोई जेंडर नहीं है, ये एक पर्सनैलिटी ट्रेट है। ये मेल पर्सन में भी हो सकता है, फीमेल पर्सन में भी हो सकता है, ये आपके आसपास किसी भी रिलेशन में हो सकता है। फिर ये वो आपके पेरेंट्स हो, ये आपके लव वंस हो, ये आपके फैमिली के रिलेटिव्स हो, आपका फ्रेंड हो, कोई भी इस नेचर को कैरी कर सकता है। बट पर्टिकुलरली आज हम narcissist female पर डिस्कशन कर रहे हैं, तो हम फीमेल को ही टारगेट करेंगे कि जब एक narcissist female होती है तो उसकी थिंकिंग कैसी होती है, उसकी mentalhealth कैसी होती है, उनका गोल क्या होता है, वो क्या चाहती हैं। तो इसी बात पर टॉपिक करेंगे। चलिए टॉपिक पे आते हैं जो कि है narcissist female के बिहेवियर, उनके ट्रेट्स, उनके इमोशंस जो कि वो आप पर दिखाती हैं पर अपने आप पे वो कुछ और ही होती हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है इसमें female narcissistic appearance. Yes, narcissist female जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड होती हैं अपने खुद के लिए, अपने अपीयरेंस के लिए। इसके लिए वो अपने लुक्स पर, अपनी बॉडी पर, हर चीज़ पर बहुत ध्यान देती हैं और अपनी सोशल लाइफ को, अपनी फैमिली लाइफ में, हर चीज़ में स्पॉटलाइट में बने रहने के लिए ये अपने आप को बहुत ही बेस्ट शो करती हैं। ये दिखाती हैं हर किसी को कि एक ऐसी पर्सन है जो हर कोई इनसे प्यार करता है, इनके बोलने के तरीके में, इनके लुक्स पर, इनकी ब्यूटी पर, जो कि इतनी फेक होती है जिससे कि सामने वाला समझ ही नहीं पाता है कि इनकी इंटेंशन क्या होती है।
इनकी अगर आप लाइफ को देखेंगे तो ये हर चीज़ को इतना लेविश करके दिखाएंगी, इतना चमकदार दिखाएंगी, इतनी शाइन लाइफ दिखाएंगी जिससे सामने वाला समझ ही नहीं पाता है कि इस पर्सन की जो नीयत है वो किस तरह रूल करती है। इनकी जो मेन मोटो जो होता है, इनका जो मेन एम होता है वो इस पर बेस करता है कि ये लोगों को छोटा फील कराए, ये लोगों को कम, उनको अपने आप पर कम फील हो, छोटा फील हो और उनको फील हो कि वो कैसे पर्सन है। और ये एक ऐसी पर्सन है जो कि बहुत बेस्ट है। इनकी सोशल लाइफ इतनी बेस्ट है, लोग इनको देखें, लोग इनको चाहें कि ये इनकी लाइफ पर हो, लोग इनसे प्यार करें। ये लोगों की लाइफ पर एक ऐसी पर्सन हो जो कि उनकी लाइफ की बेस्ट पर्सन हो, एक क्वीन हो। बट इन रियलिटी ये एक लोगों को अट्रैक्ट करने का, उनको अपनी तरफ खींचने का एक ज़रिया होता है जो कि इनकी उन लोगों को पता होता है जो रियल में इनको जानते हैं, जो रियल में इनकी नीयत को जानते हैं, जो रियल में इनके विक्टिम रहे हैं। जब आप खुद इनर ब्यूटी में होते हैं या अपनी इनर ब्यूटी को जीते हैं, तब आप लोगों के पेन को फील करते हैं, तब आप लोगों की लाइफ में ग्रोथ देते हैं, आप लोगों को पीस देते हैं, उनको सोल्यूशन देते हैं। बट इनके खुद के जो माइंडसेट होता है वो इस तरह होता है कि ये लोगों को छोटा फील कराने में बिलीव करती हैं, इसलिए ये बाहरी तौर पर, ये बाहरी रूप से लोगों को बेस्ट फील कराती हैं, उनको दिखाती हैं कि ये कितना सेल्फ लव करती हैं, ये खुद से ही प्यार करती हैं। इन रियल ये खुद से ही प्यार करती हैं, पर एज ए वेपन यूज़ करती हैं अपने आप को, अपने आप को एक मार्केटिंग का जरिया बनाती हैं, खुद को लोगों के सामने दिखाना कि उनकी रियल सेल्फ क्या है तो उन्हें कोई प्यार नहीं करेगा। इसलिए ये बाहरी तौर पर खुद को दिखाती हैं कि ये कितनी गुड है, इनका नेचर कितना अच्छा है और इनका जो इनर सेल्फ है उस पर इनका दूर दूर से भी कोई नाता नहीं होता है। इनको चाहिए कि ये लोगों को छोटा फील कराए, इसीलिए ये बाहरी तौर पर लोगों का बेस्ट बनने के लिए बाहरी रूप से लोगों को अपने आप पर दिखाती हैं, लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए कि ये कितनी बेस्ट है। स्पॉटलाइट इन्हें पसंद होती है। ये चाहती हैं कि हर चीज़ की जो मेन पर्सन है वो ये बना रहे, इसीलिए ये लोगों को अपने अट्रैक्ट करने के लिए अपने फिजिकल अपीयरेंस पर, अपने आप पर, अपने लुक्स पर बहुत ज़्यादा ध्यान देती हैं। सेकंड है इसमें female narcissistic confidence. Yes, narcissistic female जो होती है वो बचपन से ही इतनी टॉक्सिक होती है कि उन्हें पता ही नहीं होता है कि वो अपने आप के इस टॉक्सिक नेचर पे कब कितना कंट्रोल कर रही हैं उन्हें समझ ही नहीं आता है। वो हर किसी को अपनी लाइफ पर उन्होंने जब भी अपने बचपन से जो किया होता है वो उनकी ज़िद के कारण, उनकी टॉक्सिसिटी के कारण, उनके ड्रामा के कारण किया होता है। बट उनको ऐसा फील होता है कि इन्हीं चीज़ों से वो अपनी लाइफ में एक बेस्ट पर्सन है, वो सब पर रूल कर सकती हैं। तो उनको ऐसा फील होता है अपने लाइफ पर, उनकी ऐसी थिंकिंग होती है कि वो जो कहती हैं, वो जो करती हैं और जो कुछ भी उन्होंने अपनी लाइफ में किया है वो हमेशा सही होता है, वो हमेशा सही करती हैं और इसके लिए वो सामने वाले पर रूल करती हैं, उनकी लाइफ को कंट्रोल करती हैं, उनकी लाइफ को डिस्ट्रॉय करती हैं। बट इनको समझ वो ही इंसान सकता है जो उनके विक्टिम रहे हैं, जो इनसे डील करते हैं। क्योंकि टॉक्सिक narcissist फीमेल जो होती है वो अपने आप पर, अपने इस नेचर पे इतनी कॉन्फिडेंस उनको आ जाता है एक टाइम के बाद कि इसी नेचर को वो हमेशा समझती हैं कि ये ही चीज़ है कि वो करके हमेशा बच जाती हैं। ये वो चीज़ें हैं जिसमें कि उन्हें कोई भी कुछ नहीं कह सकता और इसी चीज़ को वो अपनी पूरी लाइफ एंटरटेन करती हैं, इसी टॉक्सिक रिजिड नेचर को वो अपनी पूरी लाइफ जीती हैं। बट उनकी जो डेप्थ होती है वो ऐसा सेंस कर पाती हैं कि सामने वाले की कमजोरी क्या है, सामने वाले को किस तरह से वो ट्रैप कर सकते हैं, सामने वाले की किस कमजोरी का वो खुद के लिए फ़ायदा उठाती हैं। तो उन्हीं चीज़ों को वो पॉइंट आउट कर कर, उन्हीं चीज़ों को याद दिला दिला कर, उन्हीं चीज़ों को रिकॉल करा करा कर वो आपके सेंस पर ऐसा फील करा देती हैं कि वो सही है, वो हमेशा सही है, वो जो कहती हैं, जो वो करती हैं, वो हमेशा सही होता है। और ये उनको अपनी पूरी लाइफ हर टाइम वो लोगों को छोटा फील करा के अपने आप पर एक कॉन्फिडेंस फील करती हैं, वो अपने आप की ईगो को बूस्ट करती हैं और इससे उनको कॉन्फिडेंस आता है। उनका यही टॉक्सिक नेचर उनको कॉन्फिडेंस देता है, क्योंकि अभी तक उन्होंने अपनी पूरी लाइफ में जो भी पाया होता है वो अपने इस टॉक्सिक नेचर को बूस्ट कर कर, उसको एंटरटेन कर कर, उसको अपने आप पर एक ऐसा मोटिवेशन देती हैं ये कि लोगों को छोटा फील कराकर, उनका छीन कर, उनसे ड्रामा क्रिएट कर कर, उनको कंट्रोल कर कर ये अपने आप को बहुत ही सुपीरियर समझती हैं और इसके लिए ये खुद को बहुत ही कॉन्फिडेंट फील करती हैं, ये खुद को बहुत ही स्ट्रॉन्ग फील करती हैं, जो कि इनका खुद का नेचर होता है। फीमेल जो होती हैं वो सामने वाले के अंदर गिल्ट डालकर, क्योंकि इनके खुद के अंदर इतने गिल्ट होती है, इतनी इनसिक्योरिटी होती है लोगों से, इतना जलस की इनकी टेंडेंसी होती है कि ये लोगों को फील कराती हैं उनकी कमियां।
उनके लाइफ के उन चीज़ों को हाईलाइट करती हैं जो कि आपकी लाइफ में है, वो आपकी वीकनेस है। ये उसी चीज़ को पॉइंट आउट करती हैं, उसी चीज़ को पकड़ कर ये आपको फील कराती हैं कि आप कितने छोटे हैं। और जब ये आपको फील करा पाती हैं कि आप कितने छोटे हैं तो इनका कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है। इनको एक ऐसा आ, किक मिलती है कि सामने वाला कितना छोटा है, सामने वाला उनके सामने कुछ भी नहीं है। पर इन रियल अगर आप इनको जानते हैं तो इनके अंदर खुद इनसिक्योरिटी बहुत होती है दूसरों को देखकर, दूसरों की लाइफ पर लाइट देखकर, उनकी ग्रोथ को देखकर। उनकी लाइफ में अगर अच्छा हो रहा है तो इनको जलस फील होता है, इनको इनसिक्योरिटी होती है, इनको गिल्ट फील होता है, जो कि इनकी खुद के अपने वुंड्स होते हैं, इनकी खुद की एक अपनी प्रॉब्लम होती है, इनका खुद का एक नार्सिस्टिक माइंडसेट होता है। थर्ड है इसमें Female Narcissist का मनी के साथ रिलेशन। यस, नार्सिस्टिक फीमेल जो होती हैं उनका मनी से कुछ अलग ही रिलेशन होता है। इन जनरल हम देखें तो मनी बहुत बड़ा रोल प्ले करती है हम सभी की लाइफ में, एक आ, अपनी इच्छाओं को पूर्ण करने के लिए, अपनी डेली की बेस पर अपनी लाइफ को एक पीसफुली जीने के लिए। बट यहीं पर जो narcissist फीमेल होती हैं उनका जो मनी के साथ रिलेशन होता है वो इस तरह का होता है कि वो इसको यूज़ करती हैं एज ए वेपन, लोगों को कंट्रोल करने के लिए, उनके ऊपर पावर को रूल करने के लिए और अपने आप को सुपीरियर दिखाने के लिए। फिर ये चाहे मनी जो है वो किसी और के थ्रू मिल रही हो, ये किसी और की प्रॉपर्टी का हो या किसी और का छीन के खाने पर ये बिलीव रखते हैं। इनका खुद का अपनी अर्निंग सोर्स नहीं होता है, इनकी खुद की कोई हार्ड वर्क नहीं होता है, इनकी लाइफ में ऐसा कुछ भी नहीं करते हैं ये जिससे कि इनका खुद का हो। ये लोगों के थ्रू किस तरह से ये अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं, किस तरह से ये लोगों का हक खा सकते हैं, उस पर बिलीव रखते हैं। Narcissist फीमेल का जो माइंडसेट होता है वो मनी के लिए इतना करप्ट होता है, इतना टॉक्सिक होता है कि इनको समझ ही नहीं आता है कि ये किसका हक मार रही हैं, किसको छोटा फील करा रही हैं। पर ये अपने आप को हर किसी से बेस्ट दिखाने के लिए, पावर दिखाने के लिए मनी का यूज़ करती हैं और इस मनी को ये बहुत ही एक्सेसिव और फालतू चीज़ों में खर्च करती हैं। फॉर एग्जांपल, आप सिंपल चीज़ों में भी अपनी लाइफ को आ, जी सकते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से अपनी लाइफ पर रह सकते हैं, या फिर उन चीज़ों पे मनी खर्च करते हैं जो कि आपके जीने के लिए काफ़ी है, जो आपकी यूज़ करने के लिए, लोगों के साथ रहने के लिए, उनके साथ शेयरिंग के लिए काफ़ी होता है। बट यहीं पर जो narcissist फीमेल होती हैं वो अपनी पूरी लाइफ को पैसे के साथ इस तरह से रिलेशन बिल्ड करती हैं कि वो लोगों को छोटा फील कराने के लिए, अपने आप को सुपीरियर दिखाने के लिए, अपना हाई क्लास मेंटेन करने के लिए वो मनी को एज ए वेपन यूज़ करती हैं। और इस मनी के लिए वो आपके साथ आपके लाइफ पर दिखाती हैं कि आपकी लाइफ पर कितनी कमियां हैं, आप कितने गरीब हो, आपकी लाइफ पर तो कोई स्टेबिलिटी नहीं है। बट उनकी जो स्टेबिलिटी होती है, उनकी लाइफ का जो बेस होता है, वो दूसरों का छीन के खाने में, दूसरों का मनी किस तरह से आप मैनिपुलेट करके, ड्रामा क्रिएट करके, आ, हर चीज़ करके वो लेना चाहती हैं। और इनकी खुद का कोई हार्डवर्क नहीं होता, क्योंकि ये अपनी उस मनी को भी शो ऑफ करने पे आ, खर्च करती हैं, लोगों के सामने अपने आप को बेस्ट दिखाने के लिए खर्च करती हैं, लोगों के सामने अपनी वैल्यू को हाई क्लास मेंटेन करने के लिए आ, अपने सारी चीज़ों को खर्च करती हैं, जो कि इनके खुद की टॉक्सिक माइंडसेट होता है। और माइंड में इनकी एक ही चीज़ होती है कि इनको सुप्रीम रहना है, इनको पावरफुल रहना है, इनको बस हर किसी को छोटा दिखाना है, क्योंकि ये एक ऐसी बेस्ट पर्सन है जो कि सबकी फेवरेट है, जो सबके लिए एक बहुत ही एक ऐसी पर्सन है जो कि सबके ऊपर रूल कर सकती है, सबको कंट्रोल करके रख सकती है। इनका माइंडसेट मनी में इसीलिए ही ये ज़्यादा कंट्रोल करती हैं, क्योंकि इनको मनी से अपने आप पर इतना बिलीव होता है कि ये मनी को कैसे भी जनरेट कर सकती हैं, फिर वो चाहे किसी और का हो, किसी और की लाइफ का हाई क्लास इनको अच्छा नहीं लगता है, किसी और की लाइफ में ग्रोथ ये कभी नहीं देख सकती। इसीलिए ही ये मनी को एज ए वेपन यूज़ करती हैं पावर के लिए, कंट्रोल करने के लिए। फोर है इसमें मनी और रिलेशनशिप। यस, narcissist फीमेल जो होती है, जब वो रिलेशनशिप पे एक अपना कनेक्शन बनाती हैं तो वो इसीलिए ही बनाती हैं कि इन फ्यूचर इन फ्यूचर वो इस रिलेशनशिप पे कितना फ़ायदा यूज़ कर सकती हैं, कितना मनी को अपने लिए जनरेट कर सकती हैं। इसीलिए वो हर चीज़ को एक ऑब्जेक्ट के रूप में देखती हैं। वो अपने पार्टनर को भी ऐसे ऑब्जेक्ट देखती हैं कि इसका हम किस तरह से अपने फ्यूचर पर फ़ायदा ले सकते हैं और किस तरह से आप उनका यूज़ कर सकते हैं मैनिपुलेट करके, उसको कंट्रोल करके।
तो अगर आप इनसे रिलेशनशिप में हैं तो ये आपसे कहेंगी कि आ, आपको इनके लाइफ में अगर रहना है तो इनकी हाई प्रोफाइल जो इन्होंने बना रखी है, जो इन्होंने मेंटेन कर रखी है, उसको बनाने के लिए आपको मनी देना होगा। और आप अगर ऐसा नहीं करते हैं तो आप इनकी लाइफ का पार्ट नहीं हो सकते हैं, क्योंकि इनकी जो रियल हैप्पीनेस होती है, इनकी लाइफ का जो मेन एजेंडा होता है वो होता है एक ऐसा पर्सन रहना, एक ऐसा पर्सन इनकी लाइफ में रहना जो कि बहुत ही बेस्ट लाइफ जीता है, जो बहुत ही लेविश लाइफ जीता है, जो बहुत ही हाई प्रोफाइल लाइफ जीता है। और इसके लिए इनको जो रियल लाइफ की हैप्पीनेस है, जो रियल लाइफ की जो कनेक्शन है, जो रियल लाइफ में जो प्यार होता है, जो लव होता है, जो बॉन्ड होता है, ये उसको वैल्यू नहीं देती है। फिर फिर चाहे आपका रिलेशन कितना भी लंबा रहा हो, कितना भी आपने इनको ऊपर अपना टाइम इन्वेस्ट किया हो, अपना हर चीज़ इन्हें दिया हो, इनको एंड में जाके जो चाहिए होता है वो होता है मनी। आप इनके लिए कितना भी कुछ कर लें, बल्कि ये आपको मैनिपुलेट करेंगे। आपको अगर ऐसा फील हो जाए कि ये आपको प्यार नहीं करती हैं, मनी को ज़्यादा वैल्यू देती हैं और आप इनसे चाहते हैं कि आप इनसे पीछा छुड़ाएं और आप आगे बढ़ जाएं, तो ये आपको रिकॉल कराएंगे। ये आपको रिकॉल कराएंगे कि आपने इनकी लाइफ पर कितना बड़ा रोल प्ले किया है। ये एक ऐसी पर्सन है जिन्होंने आपको बनाया है, जिन्होंने आपकी लाइफ पर बहुत बड़ा रोल प्ले किया है। ये एक ऐसी पर्सन है जो कि आपको प्यार करती हैं और कोई भी इस अर्थ पे आपको उनकी तरह प्यार नहीं दे सकता। ये आपके जाने के टाइम पर इनका एक ड्रामा होता है, ये एक इनका मैनिपुलेट करने का तरीका होता है जिससे कि ये अपने विक्टिम को आगे बढ़ने नहीं देना चाहती। और यहाँ पर ही आप ट्रैप हो जाते हैं, आप इनकी बातों में आ जाते हैं। पर जैसे ही आप इनकी बातों में आते हैं, आप चाहते हैं कि हाँ ये पर्सन है जो मुझे बहुत प्यार करता है, जो एक ऐसा पर्सन है जिसके साथ मैंने एक टाइम स्पेंड किया है, क्योंकि ये आपको रिकॉल कराती हैं, ये याद दिलाती हैं। बट यहीं पर जब आप इनसे कहते हैं कि हम अपना फैमिली बिल्ड करते हैं या हम अपनी लाइफ को आगे बढ़ाते हैं, तो यहाँ पर इनका जो माइंडसेट होता है वो होता है कि आप आपके पास ऐसा क्या है जो आप इन्हें दे सकते हैं। आप इन्हें वो लाइफ नहीं दे सकते हैं, वो लेविश लाइफ नहीं दे सकते हैं, वो हाई प्रोफाइल की एक लाइफ नहीं दे सकते हैं जो कि ये जीती हैं, जो कि एक इनकी फेक रियलिटी है, जो कि मनी के साथ इनका रिलेशन है। तो अगर रिलेशनशिप में ये आते हैं तो ये रिलेशनशिप में प्यार को अगर मनी को चूज़ करना हो तो ये मनी को ही चूज़ करती हैं, जो इनका एक टॉक्सिक फेमिनिन नेचर है, जो कि इनका narcissist ट्रेड है, जिसको ये कभी भी एडमिट नहीं करती, पर इन डेप्थ आपके जाने के लिए इनको एक फेयर होता है क्योंकि आप अभी तक इनका एक टॉक्सिक नेचर को एंटरटेन कर रहे थे, इस टॉक्सिक नेचर के साथ आप इनके साथ रह रहे थे। तो अगर आप आगे बढ़ते हैं तो ये चीज़ें याद कराती हैं आपको, रिकॉल कराती हैं कि ये आपके साथ कितने लॉयल हैं, ये आपके साथ कितना इन्वेस्टेड है, इन्होंने पूरी लाइफ आपको दी है। और ये इसलिए ही दी है क्योंकि इनको पता होता है कि सामने वाला इमोशनल पर्सन है, तो उसको एज ए वेपन यूज़ करती हैं। पर इन रियलिटी में जब चीज़ें आती हैं एक्शन लेने की, जब चीज़ें आती हैं अपने रिलेशनशिप को आगे बढ़ाने की, तो ये मनी को चूज़ करती हैं। रिलेशनशिप इनके लिए दूर दूर से भी कहीं से भी वैल्यू नहीं करता है। फिफ्थ है इसमें female narcissistic seduction. Yes, narcissist female जो होती है अपने फेमिनिज्म का, अपनी बॉडी का, अपने हर चीज़ का जो फेमिनिज्म के तौर पर हमें मिलता है, वो एज ए वेपन यूज़ करती हैं अपने टारगेट के ऊपर, उसको बांध के रखने के लिए। तो यहाँ पर ये इस तरह से करती हैं कि बहुत ही ज़्यादा ऐसे रिवीलिंग अपनी कपड़े पहनती हैं या बहुत ही बात करने के तरीके में इनके बहुत ही ज़्यादा फेमिनिज्म की जो एक सॉफ्टनेस होती है उस चीज़ को यूज़ करती हैं। ये बहुत ही नाजुक बन के या बहुत ही ऐसी पर्सन बन के दिखाती हैं जो बहुत ही एक फेमिनिज्म को बहुत ही नर्चर करती हैं और as a weapon as a weapon use करती हैं। उसके लिए ये सामने वाले को सेड्यूस करती हैं अपने इस नेचर से। फिर वो चाहे उनके बात करने का तरीका हो जो बहुत ही सॉफ्टनेस से आता हो या बहुत ही इस तरीके से आता हो कि आप सेड्यूस हो, और आपके इस चीज़ को वो आपको आइडेंटिफाई ही नहीं कर पाओगे। उसके लिए बहुत ही अच्छी इंग्लिश बोल के या बहुत ही अच्छी एक ऐसी तरीके से जिससे कि आप अट्रैक्ट हों, जिससे कि आप सेड्यूस हों, और आप एज ए विक्टिम ये समझ ही नहीं पाते हैं कि सामने वाला ये आपको उस चीज़ के लिए तैयार कर रहा है, उस चीज़ के लिए इन फ्यूचर एग्री करने वाला है जो कि आप कभी नहीं करेंगे। तो आपके माइंडसेट पर ये इतना गहरा छाप छोड़ना चाहती हैं, आपको बांध के रखना चाहती हैं अपने लिए। तो यहाँ पर ये अपने फेमिनिज्म का फीमेल कार्ड खेलती हैं, जिसमें कि ये सामने वाले को हमेशा विक्टिम बन के दिखाएंगी, हमेशा एक ऐसी पर्सन बन के दिखाएंगी जिसको कि हर कोई छोड़ के चला जाता है, जिसके साथ हमेशा बुरा होता है, जिसके साथ हमेशा हर किसी ने बुरा किया होता है। बट यहाँ पर आपकी हर चीज़ को ये प्रोवाइड करती हैं, आपकी हर इच्छा को ये पूरा करती हैं, जिससे कि आप कहीं ना जाएं। क्योंकि इनके माइंड में एक गोल सेट होता है, इनके माइंड में एक चीज़ सेट होती है कि इनको क्या चाहिए, इनको इन फ्यूचर इससे क्या फ़ायदा लेना है, इनको इन फ्यूचर इसको एज ए वेपन यूज़ करना है खुद के लिए।
तो फिर चाहे ये आपको सेक्स के थ्रू बांधे या हर चीज़ के थ्रू ये आपको बांध के रखना चाहती हैं, आपकी हर चीज़ की हर नीड को ये पूरा करेंगी, आपको सेड्यूस करेंगी हर तरीके से, जिससे कि आप कहीं से भी आपको जगह ना मिले, कहीं से भी आपको रास्ता ना मिले कि आप इनकी लाइफ से हट जाएं। क्योंकि यही चीज़ यही चीज़ ये एज ए वेपन यूज़ करती हैं जब आप इन्हें छोड़ के जाते हैं, आप इनकी लाइफ से कट ऑफ होना चाहते हैं, क्योंकि आपको जब ये सेंस होने लगता है कि ये बहुत ही टॉक्सिक है, ये एक मनी माइंडेड पर्सन है, ये एक गेम खेल रहे हैं आपके साथ, आपकी लाइफ के साथ, तब आप जब इन्हें छोड़ के जाना चाहते हैं तो ये इसी को अपने इसी सेड्यूस करने के तरीके से, हर चीज़ से, चाहे वो बोलने का तरीका हो या आपकी केयर करने का हो या फिर आपकी हर नीड को ये पूरा करेंगी। फिर उसी चीज़ को याद करा करा के, उसी तरह की चीज़ों को रिकॉल करा करा के आपके माइंड में एस एक ऐसा ट्रैप डाल देंगी, एक ऐसी चीज़ें क्रिएट कर देंगी कि आप जगल करते रह जाते हो कि क्या सही है और क्या गलत है। क्योंकि ये इनका एक गेम होता है, ये इनका मैनिपुलेट करने का एक तरीका होता है, जिससे कि सामने वाले विक्टिम को ये नहीं चाहती कि ये उन्हें छोड़ के जाए। तो ये एज ए वेपन आपके ही इमोशंस को यूज़ करती हैं और ख़ुद को आपकी लाइफ में एक ऐसा सुपीरियर पर्सन, ऐसा स्पेशल वन बन के दिखाती हैं कि आप उसकी लाइफ के बहुत ही स्पेशल पर्सन हैं, एक ऐसे पर्सन है जिसको इन्होंने बनाया है, जिसको इन्होंने प्यार दिया है। और फिर ये किसी भी तरह से आपको यूज़ करती हैं अपने गोल के लिए, अपने उस चीज़ को यूज़ करती है एज ए वेपन। अपने माइंडसेट में इनके फिट होता है कि इनको क्या चाहिए, इनको पता होता है कि इनका मेन टारगेट क्या है। इसमें female narcissistic parenting, yes, narcissistic जो फीमेल होती हैं ये अपने बच्चों को भी एज ए ऑब्जेक्ट यूज़ करती हैं खुद के लिए, एज ए वेपन यूज़ करती हैं। उसके लिए ये अपने बच्चों को ही बचपन से ही फीड कराती हैं। फॉर एग्जाम्पल, इनके दो बच्चे हैं, ठीक, तो उनमें से इनका एक फेवरेट चाइल्ड होगा जिसकी ये हर गलती को माफ़ करती हैं, उसकी हर चीज़ को इग्नोर करती हैं। फिर चाहे वो बच्चा कितना भी टॉक्सिक हो रहा हो, कितना भी अब्यूसिव हो रहा हो, लोगों को परेशान कर रहा हो, लोगों को डोमिनेट कर रहा हो, उसके होने से लोगों की लाइफ में परेशानी आ रही हो, पर ये उस बच्चे को हमेशा सपोर्ट करती हैं इमोशनली, उसको हमेशा एक सपोर्ट सिस्टम बन के उसके साथ खड़ी रहती हैं, चाहे वो किसी की लाइफ डिस्ट्रॉय कर रहा हो, चाहे कुछ भी कर रहा हो, पर ये इनका एक माइंडसेट होता है, ये एक इनका एक थिंकिंग होती है कि ये इस बच्चे को एज ए वेपन यूज़ करेंगी इन फ्यूचर अपने पार्टनर के खिलाफ, इस समाज के लिए, और ये उस बच्चे की लाइफ की सबसे बेस्ट पर्सन होती हैं, एक स्पेशल पर्सन होती हैं, जो कि उसकी हर चीज़ पूरी करता है, हर ज़िद पूरी करती है, हर चीज़ उसे प्रोवाइड करती हैं। और यही बच्चा आगे जाके बहुत बड़ा narcissist बनता है। और जो दूसरा बच्चा होता है जिसे रिजेक्ट किया जाता है, जिसको कि हर चीज़ पर गिल्ट फील कराया जाता है, हर चीज़ पे उसकी गलती के लिए उसको फील कराया जाता है कि तुम इससे कम हो, उसको कम जो प्यार दिया जाता है, जिससे उस बच्चे के अंदर इनसिक्योरिटी आती है, उस बच्चे के अंदर ऐसी भावना आती है कि उसके साथ ऐसा क्यों हो रहा है, उसको जलस फील होता है अपने ही भाई से, अपनी ही बहन से, हर चीज़ से, क्योंकि उसके साथ ये किया जाता है, उसके साथ उसके जो भाई है उसको बहुत ज़्यादा वैल्यू दी जाती है, उसकी हर गलती को माफ़ किया जाता है, उसकी हर चीज़ को सपोर्ट किया जाता है, इमोशनली, फिजिकली हर चीज़ की नीड उसे पूरी कराई जाती है, जो कि एक टॉक्सिक मदर करती है, एक narcissist मदर बिल्ड करती है एक narcissist चाइल्ड को, वो बनाती है एक ऐसा चाइल्ड जो कि समाज में अपनी टॉक्सिसिटी फैलाता है, जो इस समाज को बहुत ही परेशान करके रखता है, क्योंकि बचपन से ही उसने उसको एक सपोर्ट दिया है, उसने उसकी गलती पर कभी नहीं टोका होता है, उसने कभी भी उसे रोका नहीं होता है कि तुम ये गलत कर रहे हो, बल्कि उसका सपोर्ट किया होता है, उसकी हर चीज़ का सपोर्ट किया होता है। उसको अगर कोई कहता है कि ये गलत है तो वो नहीं, उसके लिए वो उसका बेस्ट बच्चा है, क्योंकि ये उसकी लाइफ में एक ऐसी स्पेशल पर्सन है, ऐसी मदर है जो उसको बहुत प्यार करती है, जो उसको बहुत ख्याल उसका रखती है। बट आगे जाके यही narcissist बच्चा जो है वो इस समाज के लिए सरदर्द बनता है। और ये narcissist जो फीमेल है, जो मदर है, वो जानबूझकर अपने एक बच्चे को ऐसा सपोर्ट करती है, क्योंकि उसे पता होता है कि ये बच्चा उसका फेवरेट है, ये बच्चा उसको आ, वो चीज़ें प्रोवाइड कराएगा, वो स्पेशल फील कराएगा उसकी लाइफ में। तो इसलिए ये खुद को स्पेशल फील कराने के लिए उस बच्चे की लाइफ में ऐसा रोल प्ले करती हैं कि ये उसकी फेवरेट है, ये उसकी स्पेशल पर्सन है उस बच्चे की लाइफ पर। पर इन फ्यूचर ये उस बच्चे की लाइफ को ही जहर बना रही होती हैं, एक ऐसा पर्सन बना रही होती हैं जो इस समाज को हर किसी का सरदर्द बनता है। सेवन है इसमें female narcissistic competition. Yes, narcissist female जो होती हैं इनके अंदर खुद इतनी इनसिक्योरिटी होती है, इतनी जलस की भावना होती है, इतना गिल्ट होता है कि ये सामने वाले से कंपटीशन में रहती हैं, हर किसी से कंपटीशन में रहती हैं। ये हर चीज़ को जीतना चाहती हैं अपने खुद के बिहेवियर से। और इनका जो बिहेवियर होता है ये होता है लोगों को कंट्रोल करना, उनको मैनिपुलेट करना, उनकी लाइफ को अपने हिसाब से मोल्ड करना।
क्योंकि इनको पता होता है कि आप एक इमोशनल पर्सन हैं, आप एक ऐसे पर्सन हैं जो आप इनको प्यार करते हैं, तो इसको भी ये एज ए वेपन, क्योंकि आपके इमोशंस की चाबी इनके हाथ में होती है, तो इनको पता होता है कि किस तरह से आपको ट्रिगर करें, किस तरह से आपके उस वीकनेस को आपके सामने लाएं, जिससे कि आपको फील हो कि आप कितने कमज़ोर पर्सन हैं। आप एक ऐसे पर्सन हैं जो कि इसी के लिए बना है, जो कि इसी के लिए है। तो narcissist जो फीमेल होती हैं हर किसी से कंपटीशन करती हैं, फिर चाहे कोई इनका लव वंस हो, इनका पार्टनर हो, इनके फैमिली मेम्बर्स हो, इनके सिबलिंग्स हो, हर कोई इनका कॉम्पिटिटर होता है, इनको कंपटीशन करना होता है। ये इनकी कंपटीशन की एक ऐसी रेस होती है, ऐसी मैराथन होती है जिसका कि कोई एंड नहीं होता है। और ये चीज़ इनकी पूरी लाइफ चलती है। अब इनकी होल लाइफ जो होती है हर किसी से कंपटीशन के बेस पर होती है। फिर चाहे आपका इनकी लाइफ से कोई लेना देना हो नहीं हो, बट आपकी लाइफ में लाइट देखकर, आपकी लाइफ में ग्रोथ को देखकर इनको इतना जलस होता है कि ये आपसे हर चीज़ पे कम्पीट करना चाहती हैं, आपकी हर चीज़ पर इनको कंपटीशन है कि इसकी लाइफ में इतना पीस क्यों है, इसकी लाइफ में इतना ग्रोथ क्यों है, जिसके लिए अपने खुद के नेचर को एज ए आप पर प्रोजेक्ट करेंगी, आपके अंदर गिल्ट डालकर, आपके अंदर शेम फील कराकर, आपको आपकी वीकनेस को सामने रखकर। तो ये वो सारी चीज़ें थी जो मैंने आपसे शेयर की। अगर आपको लगता है कि आपके आसपास कुछ ऐसी फीमेल है जो इस नेचर को रखती है, बट आप डिटेक्ट नहीं कर पा रहे थे, आप समझ नहीं पा रहे थे कि क्या ये पर्सन narcissist है, तो ये वीडियो आपको हेल्प करेगी। और अगर आपको लगता है कि किसी और को जानने की ज़रूरत है, उसको ये समझने की ज़रूरत है कि narcissist नेचर क्या होता है, तो आप उससे ये वीडियो को शेयर कर सकते हैं। तो थैंक यू सो मच आपके प्यार और सपोर्ट के लिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब करके सोल ग्रोथ चैनल का पार्ट बन जाइए, जहां मैं लाती हूं आपके इमोशनल हेल्थ के बारे में, आपके mentalhealth के बारे में, आपकी स्पिरिचुअलिटी के बारे में। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। थैंक यू आपके प्यार और सपोर्ट के लिए। Thank you so much.